अपने आउटलेट के प्रति एक आकर्षण पैदा कर सकते हैं और कहीं ना कहीं वो उनतीस दिन आपसे बायर जुड़ा रहेगा। ये भी एक तरीका है। अगर ये मटेरियल खराब हो जाए तो सत्तर रुपये का उनको लॉस हो जाएगा। वो क्या करते हैं, इन्हीं स्कीम्स और फार्मूलाज को इस्तेमाल करके अपने बिजनेस के आकार को लगातार बढ़ाते जा रहे हैं। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India. Hi friends, friends मेरे जीवन का उद्देश्य है कि भारत के हर घर से एक सफल बिजनेसमैन तैयार हो सके, ताकि भारत आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बन के पूरे विश्व में देश का नाम रोशन कर सके। इसीलिए मैं अपने बिजनेस टाइम से निकलकर बहुत सारे वीडियोस आप लोगों के लिए बनाता हूं, जो रियल लाइफ एक्सपीरियंस मैं अपनी इंडस्ट्री और अपने बिजनेस में करता हूं, वही चीज़ आपके साथ शेयर करता हूं। बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट करके कहा कि सर ये बताओ कि Retail Sale कैसे बढ़ाएं, हमारा ऐसा बिजनेस है जिसमें हम डायरेक्ट कंज्यूमर के साथ retail करते हैं, तो retail की सेल कैसे बढ़े। आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। Retail Sale बढ़ाने के लिए ना सबसे महत्वपूर्ण चीज़ क्या है, वो है आपके रेगुलर क्लाइंट्स। तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है, make a data of your buyer. सबसे पहले अपने बायर का डेटा बनाएं। आज बहुत सारे शॉपकीपर्स, बहुत सारे बिजनेस ओनर क्लाइंट का डेटा रिकॉर्ड नहीं करते हैं, लेकिन अगर आप क्लाइंट का डेटा रिकॉर्ड करते हैं ना तो उसका एक बहुत बड़ा बेनिफिट आपको हो सकता है। और वो बेनिफिट क्या है इसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। आज आप देखो बहुत सारी retail शॉप्स ऐसी हैं जहाँ पर बिलिंग काउंटर पे वो आपका मोबाइल नंबर पूछते हैं ताकि बिल के स्लिप आपको निकाल के दे सकें। ये वो तरीका है डेटा कलेक्शन का। वो कहते हैं सर जब तक मोबाइल नंबर नहीं बोलेंगे आपको बिल नहीं निकलेगा या आने वाले डिस्काउंट ऑफर आपको नहीं मिल पाएंगे, तो क्लाइंट फटाफट अपना कॉन्टैक्ट नंबर दे देता है। तो ऐसे में उनका काम होता है डेटा कलेक्शन करने का। अब डेटा कलेक्शन क्या होता है, तीन तरह का डेटा हमारे पास होता है। ओल्ड बायर, जो शुरुआत मतलब बिजनेस के फर्स्ट डे से लेकर आज तक आपने जितनी भी सेल की, जितने भी लोगों को माल बेचा है, वो सारे आपके ओल्ड बायर्स के अंदर पूरी लिस्ट के अंदर आए हैं। दूसरे होते हैं आपके रेगुलर बायर। रेगुलर बायर वो हैं जो आपकी क्लाइंट शॉप पर या आपके बिजनेस पर फ्रीक्वेंटली विजिट करते रहते हैं, टाइम टू टाइम आते रहते हैं, कभी कोई चीज़ लेने, कभी कोई प्रोडक्ट लेने, अपनी ज़रूरत के साथ चीज़ों को खरीदते रहते हैं। थर्ड जो बायर होते हैं वो होते हैं वन टाइम बायर, एक बार आपकी शॉप पर आया और आपसे प्रोडक्ट लेकर चला गया। ये भी तो आपका बायर है, लेकिन आपको सबसे पहले अपना डेटा मेंटेन करना है, एक्सेल की फाइल अलग अलग बनानी है और रेगुलर अपने बायर को अपने नए आने वाले प्रोडक्ट या नई आने वाली ऑफर्स या नई आने वाली स्कीम्स के बारे में अपडेट देना है। आप देखो स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर जो एक जोन में काम कर रहे हैं ना, वो व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट लिस्ट बना लेते हैं। ज़रूरी नहीं कि आप सॉफ्टवेयर बेस्ड ही सारा काम करेंगे, वैसे तो सॉफ्टवेयर बेस्ड करने से आपका काम बहुत सहूलियत से ईजी हो जाता है, लेकिन बहुत सारे जो बहुत स्मॉल स्केल शॉपकीपर्स हैं, रिटेलर्स हैं, वो क्या करते हैं, आप ब्रॉडकास्टिंग लिस्ट बना लेते हैं और अपने क्लाइंट को रेगुलर अपडेट भेजते रहते हैं। और वो अपडेट क्या होता है, उनके नए प्रोडक्ट्स क्या क्या आ रहे हैं, उनकी क्या क्या ऑफर्स आ रही हैं, क्या क्या स्कीम आ रही है, जैसे पंद्रह अगस्त की ऑफर, छब्बीस जनवरी की ऑफर, न्यू ईयर की ऑफर, रक्षाबंधन की ऑफर, होली, दिवाली, वैलेंटाइन डे, बहुत सारी ऑफर्स होती हैं। तो वो ऑफर्स और स्कीम्स के बारे में जानकारी व्हाट्सएप के माध्यम से रेगुलर देते रहते हैं। और कोई भी नया प्रोडक्ट आता है वो उस तरह के प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन भी अपने बायर को भेजते रहते हैं।
और कई बार क्या करते हैं, देखिए बहुत सारे retail बिजनेस में ना बहुत सारा स्टॉक ऐसा होता है जो at the end of the year या एक सीजन के बाद डेड हो जाता है। तो वो क्या करते हैं, स्टॉक क्लियरेंस सेल लगाते हैं। और एक बायर जो आपसे रेगुलर प्रोडक्ट ले रहा है वो मौका ढूंढता है कि कोई स्टॉक क्लियरेंस सेल मिल जाए। जैसे आप देखिए बिग बाज़ार है, रिलायंस फ्रेश है, आ, बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो अलग अलग स्टॉक क्लियरेंस सेल लगाती हैं। एक्चुअल में वो लॉस में नहीं होता, वो क्या करते हैं अपना प्राइस इतना घटा देते हैं कि उनकी कॉस्ट पर आ जाए। मान लीजिए सौ रुपये का कोई प्रोडक्ट है और उनको जो प्रॉफिट मार्जिन उस पर मिल रहा है वो तीस परसेंट है, इसका मतलब सेवेंटी परसेंट की उसकी वैल्यू है। अगर ये मटेरियल ख़राब हो जाए तो सत्तर रुपये का उनको लॉस हो जाएगा। वो क्या करते हैं, स्टॉक क्लियरेंस सेल लगा लेते हैं थर्टी परसेंट का एडिशनल डिस्काउंट, और स्टॉक क्लियरेंस सेल एक लिमिटेड पीरियड के लिए लगा लेते हैं कि एक तारीख से तीस तारीख के बीच में स्टॉक क्लियरेंस सेल है, आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो बहुत सारे लोग उस स्टॉक में से मटेरियल क्वांटिटी में खरीद लेते हैं। पर ये जानकारी देंगे कैसे, वो देंगे इस डेटा के थ्रू, जो डेटा आपने कलेक्शन किया है। और देने का तरीका आप रेगुलर उनको अपडेट करते रहें। तो स्टॉक क्लियरेंस सेल्स भी एक अच्छा तरीका होता है retail सेल ग्रो करने का। इसके अलावा बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस ना, बहुत सारे स्मॉल स्केल रिटेलर्स वो क्या करते हैं, एक मेंबरशिप कार्ड बना देते हैं। जैसे मान लीजिए आप डाइट फूड कहीं से लेने जाते हैं, आप रोज़ डाइट फूड लेते हैं, खाते हैं, घर आ जाते हैं। कई बार ऐसा होता है स्किप कर जाते हैं, थर्सडे है, वेडनेसडे है, या और कोई ऐसा दिन है, या जिम का ऑफ है, तो आप स्किप कर जाते हैं। तो वो क्या करते हैं, आपका एक मेंबरशिप कार्ड बना देते हैं और आपको मेंबरशिप कार्ड के अंतर्गत एक प्रीपेड सिस्टम कर देते हैं, पहले ही पैसे ले लेते हैं और आपको रेगुलर डाइट भेजते रहते हैं। तो ये क्या होता है, मेक अ मेंबरशिप कार्ड और for extra benefit to the client. अब वो एक्स्ट्रा बेनिफिट क्या होता है, एक बायर जो आपसे कभी-कभी मटेरियल लेता है उसको ये पता लगे कि अगर मैं रेगुलर बायर इनका बन जाऊं तो मुझे एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा। जैसे थर्टी डेज़ की मील लेता है तो ट्वेंटी नाइन डेज़ की पेड होगी और एक दिन फ्री होगी, तो कहीं ना कहीं वो उनतीस दिन आपसे बायर जुड़ा रहेगा। ये भी एक तरीका है, है ना। तो लॉयल्टी बोनस दे देते हैं उनको कि आप सर रेगुलर हमारे तीन महीने तक लगातार आप पर डे सेल ले रहे, मटेरियल हमसे ले रहे हैं, तो हम आपको लॉयल्टी बोनस देते हैं। आप हमारे पिछले तीन साल से क्लाइंट हैं तो जिन्होंने तीन साल का पीरियड कंप्लीट कर लिया उनको हम दो परसेंट एक्स्ट्रा सेल का बेनिफिट दे रहे हैं, है ना। रेफरल बेनिफिट, अगर आप किसी को रेफर करते हैं तो उसके रेफर की फर्स्ट सेल पर मैं आपको पाँच परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट दूंगा। बहुत सारी कंपनीज रेफरल सेल्स का फार्मूला भी लगाती है। आप देखिए जैसे रैपिडो एक बाइक सर्विस आई, उसने कहा पहली राइड पर फिफ्टी परसेंट ऑफ है, या रेफरल कोड दो तो आपको सेवेंटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। तो ये तरीके होते हैं जिससे हम retail सेल को आसानी से ग्रो कर सकते हैं और कंज्यूमर के मन में अपने प्रोडक्ट, अपनी कंपनी या अपने आउटलेट के प्रति एक आकर्षण पैदा कर सकते हैं और अटैचमेंट पैदा कर सकते हैं। उसको पता होता है ना मेंबरशिप कार्ड मेरे पास है, उसका कोई फ्रेंड जा रहा लेने मटेरियल, वो कहता है यार मेरा मेंबरशिप कार्ड ले जा, तू ले लिया, उसका बेनिफिट मेरे को मिल जाएगा, वो बेनिफिट मैं तुझे ट्रांसफर कर दूंगा, तो एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है। इसके अलावा जब आप मेंबरशिप कार्ड देते हैं ना तो आप पैकेजेस बना देते हैं। क्या मैं आपको मंथली पैकेज दे देता हूँ, क्वार्टरली पैकेज या ईयरली पैकेज दे देता हूँ। जैसे राशन है, उन्हें पता है रेगुलर उनके यहाँ इतनी चीनी जानी है, इतनी दाल जानी है, इतना चना जाना है, इतना ये मटेरियल जाना है, इतना दूध जाना है, इतने ब्रेड जाने हैं। तो वो कहते हैं सर तीन महीने का पैकेज ले लो, एक बार पेमेंट करो, डिलीवरी आपके यहाँ पहुँचती जाएगी।
उसका एक्स्ट्रा बेनिफिट क्या होगा कि थर्टी प्लस टू का मैंने बेनिफिट दे दिया, तीस दिन का मेटल भेजूंगा, दो दिन का फ्री भेजूंगा। ये मैं एग्जाम्पल बता रहा हूँ, एग्जाम्पल कुछ भी हो सकता है। आप देखिए कि बड़ी बड़ी कंपनीज इन्हीं स्कीम्स और फार्मूलाज को इस्तेमाल करके अपने बिजनेस के आकार को लगातार बढ़ाते जा रही हैं और इन्हीं मेथड की वजह से उनकी बल्क बाइंग बढ़ती है, जिससे उनके नंबर ऑफ जो सप्लायर्स हैं वो भी उनको डिस्काउंटेड प्राइस पर मटेरियल देते हैं और वो डिस्काउंट का बेनिफिट अपने एंड यूजर को दे देते हैं, है ना। उसके अलावा फेस्टिव ऑफर ऑफ मेंबरशिप, अगर किसी ने मेंबरशिप ली हुई है तो उनको फेस्टिव ऑफर दे दिया कि भाई मेंबर्स के लिए स्कीम क्या है, मेंबर्स के लिए पाँच परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट है, या मेंबर्स के लिए एक लॉयल्टी बोनस है, मेंबर्स के लिए एक गिफ्ट है, है ना। तो ये तरीके भी होते हैं जिससे हम हमारी मेंबरशिप के माध्यम से हमारी सेल को बढ़ा लेते हैं। इसके अलावा प्लेसमेंट ऑफ प्रोडक्ट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि जब आप अपनी retail sale पर होते हैं तो आप प्लेसमेंट ऑफ प्रोडक्ट कैसे करते हैं। बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जो डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, या ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिसमें आपका प्रॉफिट मार्जिन बहुत अच्छा होता है, तो वो कंज्यूमर की आई कॉन्टैक्ट के लेवल पर ऐसी जगह डिस्प्ले किया जाता है कि दुकान में वो आए तो उस प्रोडक्ट को ज़रूर देखे, है ना। तो डिस्प्ले एट आई कॉन्टैक्ट, आप ऐसे प्रोडक्ट जो अच्छे मार्जिन वाले हैं उनको आई कॉन्टैक्ट के सामने रखें ताकि ग्राहक उसको देखे और उसके प्रति आकर्षण पैदा हो और वो लेने पर मजबूर हो जाए। इसके अलावा display product at billing counter, आज कंपनीज ये फार्मूला भी बहुत ज़्यादा अपनाती हैं। वो क्या करती हैं, जहाँ बिलिंग काउंटर है ना वहाँ भी प्रोडक्ट डिस्प्ले करते हैं। जब बिल कर रहे होते हैं, मान लो उन्होंने पाँच सौ रुपये दिए, चार सौ पचास रुपये बने, उन्होंने कहा पचास रुपये सर खुले नहीं है, सर क्या आप ये बिस्किट का पैकेट लेंगे, वो एक्स्ट्रा सेल कर देते हैं उनको, उसको ऑफ सेलिंग भी बोलते हैं। मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाया था off selling and cross selling के जरिए कैसे अपने बिजनेस में सेल्स को बढ़ाती हैं कंपनीज, है ना। तो ये भी एक तरीका है जिससे हम कंज्यूमर के मन में अपने प्रोडक्ट की जानकारी और अपनी सेल को आसानी से बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा स्टार्ट लोकल एडवर्टीजमेंट, आपको ना कोई नेशनल एडवर्टीजमेंट नहीं करनी, आपको कोई सेंट्रल ऑल इंडिया लेवल की एडवर्टीजमेंट नहीं करनी, इंटरनेशनल एड नहीं करनी। आपके बिजनेस की एक टेरिटरी है। फॉर एग्जाम्पल आप नॉर्थ दिल्ली में हैं तो नॉर्थ दिल्ली का जितना भी एरिया है तीन चार किलोमीटर तक का, या जहाँ आपका ग्राहक जिस रेडियस से आता है आप उस रेडियस तक ही एडवर्टीजमेंट करें, उसी का आपको बेनिफिट होने वाला है, है ना। तो आप क्या कर सकते हैं, आप ऑफलाइन ब्रांडिंग कर सकते हैं, जैसे लीफलेट है, ब्रोशर्स हैं, पोस्टर्स हैं, वॉल पेंटिंग्स हैं, किसी इवेंट में कोई स्पॉन्सरशिप देकर आपने वहाँ पर अपना एडवर्टीजमेंट लगाया हुआ है, जैसे जागरण है या कोई अलग तरह के फेस्टिव हो रहे हैं, वहाँ पर भी आप अपनी स्पॉन्सर एडवर्टीजमेंट दे सकते हैं, जिससे आपकी ब्रांड प्रेजेंस या आपके बिजनेस की प्रेजेंस कंज्यूमर के माइंड तक आ जाती है। उसके अलावा ऑनलाइन एडवर्टीजमेंट आप कर सकते हैं, जैसे फेसबुक है, लिंक्डइन है, इंस्टाग्राम है, यूट्यूब है, जहाँ पर आपने प्रोडक्ट के अपडेट डाल सकते हैं, प्रोडक्ट की जानकारी डाल सकते हैं, या आप ब्लॉग्स लिख सकते हैं। कंज्यूमर को रेगुलर व्हाट्सएप जो भेजते हैं आप ब्लॉग्स के माध्यम से भेज सकते हैं। आप टाई अप कर सकते हैं बहुत सारी ई कॉमर्स कंपनीज के साथ। आपका retail सेक्टर है, आपको पता है मेरे इलाके में कहीं भी सेल आएगी तो अमेजोन का बंदा देने आता है। आपको पता है अमेजोन जैसी कंपनी ने एक नया सेगमेंट भी किया, और वो नया सेगमेंट क्या है कि अलग अलग लोकल शॉप से वो टाई अप कर लेते हैं, जैसे ही वहाँ की डिमांड आती है वहीं से उनको सप्लाई करा देते हैं, है ना। आपने देखा होगा बहुत सारी कंपनी एडवर्टीजमेंट भी कर रही हैं कि get your material from your local सप्लायर, अपने एरिया के सप्लायर से आपको मटेरियल मिल जाएगा। ज़्यादातर जो पेरिशेबल गुड्स होते हैं या जिनका शेल्फ टाइम कम होता है, ऐसे प्रोडक्ट्स में ये बहुत अच्छा बेस्ट फार्मूला होता है। तो आप टाई अप कर लें अमेज़ोन से, फ्लिपकार्ट से, और भी इस तरह की कंपनीज हैं, बहुत सारी ऐप्स हैं, उनसे आप टाई अप करके अपनी सेल को बढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वो तरीके हैं जिससे आप आसानी से अपनी retail sale को ग्रो कर सकते हैं। ज़रूरत है केवल चीज़ों को अच्छे से समझने की, और ना केवल समझने की, समझने के बाद अपनी लाइफ में उनको इम्प्लीमेंट करने की। क्योंकि जब तक किसी भी ज्ञान का अनुकरण आप नहीं करेंगे तब तक वो ज्ञान आपके लिए व्यर्थ रहेगा। कहते हैं ना, बेकार का ज्ञान इकट्ठा करने का कोई फायदा नहीं है। ज्ञान केवल वही बहुमूल्य है जिसका आप इंप्लीमेंटेशन अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए कर लें। इसके अलावा आपके मन में कोई भी प्रश्न है, आप किसी भी विषय पर वीडियो चाहते हैं ना, तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, उसी विषय को हम अगली वीडियो में कवर करने वाले हैं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप इस कंपटीशन के दौर में एक फास्ट मूवर के रूप में काम कर सकें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।